रहस्यमयी तालाब जिनके रहस्यों को वैज्ञानिक भी नहीं सुलझा पाए। नंबर एक, दलाही कुंड। झारखंड के बोकारो शहर से 20 किलोमीटर दूर स्थित इस तालाब के सामने ताली बजाने से पानी ऊपर की ओर उठने लगता है। ऐसा लगता है जैसे किसी बर्तन में पानी उबल रहा हो। इस कुंड का रहस्य आज भी रहस्य बना हुआ है। इस कुंड को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। इसका पानी मौसम के विपरीत होता है, जो गर्मियों में ठंडा और सर्दियों में गर्म रहता है। मान्यता है कि इस कुंड में स्नान करने से चर्म रोग दूर हो जाते हैं। हालाँकि वैज्ञानिकों का कहना है कि पानी में सल्फर और हीलियम होता है, जो त्वचा के रोगों को दूर करता है। कई वैज्ञानिकों ने इस तालाब पर रिसर्च किया और पाया कि इसका पानी जमुई नामक नाले के द्वारा गरगा नदी में मिल जाता है। ताली बजाने पर ध्वनि तरंगों के कंपन से पानी ऊपर उठने लगता है। अब तक इस कुंड में कई शोध किए गए हैं, लेकिन अब तक इस बात का खुलासा नहीं हो पाया है कि इस कुंड का पानी कहाँ से आता है और आखिर कहाँ जाता है। नंबर दो, बद्रीनाथ तप्त कुंड। बद्रीनाथ तप्त कुंड भारत का एक ऐसा कुंड है जिससे न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया भर के हिंदू श्रद्धालुओं की आस्था जुड़ी हुई है। दरअसल यह कुंड बद्रीनाथ धाम के नजदीक ही मौजूद है, जो कि हर वक्त गर्म पानी से भरा रहता है। जब भी कोई श्रद्धालु चार धाम यात्रा पर जाता है, तब वह बद्रीनाथ धाम में आने से पहले इस कुंड में स्नान करता है, क्योंकि मान्यता के अनुसार इस कुंड में नहाने से इंसान के सारे पाप धुल जाते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस कुंड का पानी सिर्फ गर्मियों में ही गर्म नहीं रहता, बल्कि कड़ी ढाके की ठंड में भी गर्म रहता है, जिस कारण हर साल लाखों करोड़ों हिंदू इसमें डुबकी लगाने जाते हैं। हालाँकि इसका पानी व्यो गर्म रहता है, इस बारे में कोई भी कुछ नहीं जानता। वैज्ञानिकों ने काफी रिसर्च भी की इस बारे में, लेकिन उनके हाथ भी ज्यादा कुछ नहीं लग सका। नंबर तीन, राधा कुंड। राधा कुंड भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के मथुरा जिले में स्थित है। राधा कुंड गोवर्धन परिक्रमा में एक प्रमुख मार्ग पर पड़ता है। हिंदुओं के लिए यह तालाब बहुत पवित्र स्थान है। इस तालाब को भगवान श्री कृष्ण का मुकुट कहा गया है, क्योंकि इस जगह की खूबसूरती देखते ही मन मोह लेती है। मान्यता के अनुसार राधा कुंड में नहाने से जिन लोगों के बच्चे नहीं हो रहे होते हैं, उन्हें बच्चे हो जाते हैं। इस तालाब में नहाने की परंपरा सालों से चली आ रही है। कहा जाता है कि कई सारे लोगों के बच्चे इस तालाब में नहाने के बाद हुए हैं। हालाँकि वैज्ञानिक इस बात को नहीं मानते, लेकिन लोगों के बीच इसको लेकर कई कहानियाँ और चमत्कार मशहूर है और इसी वजह से लोगों की आस्था इस स्थान से जुड़ी हुई है। नंबर चार, तुलसी श्याम कुंड।
दोस्तों, अब मैं आपको एक ऐसे कुंड के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि अपने प्राचीन इतिहास और गर्म पानी की वजह से भारत भर में प्रसिद्ध है। दरअसल इस कुंड का नाम है तुलसी श्याम कुंड, जो कि जूनागढ़ से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह कुंड तीन भागों में बंटा हुआ है और इन अलग अलग तीन भागों का पानी ही गर्म रहता है। हालांकि इन तीनों भागों के कुंड का पानी एक जैसे तापमान का नहीं होता, क्योंकि इनमें से एक का पानी बेहद गर्म तो एक का मध्यम गर्म और आखिरी वाले का हल्का गर्म होता है।